हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ बढ़िया ही होंगे। तो यहाँ पर मैंने चूड़ी ली हुई है और आज की वीडियो का टॉपिक होने वाला है कि मतलब हमारे घर में जो चूड़ी होती है उसकी मदद से हम पोछा कैसे बना सकते हैं, वो भी बिल्कुल Market स्टाइल में। तो यहाँ पर ये चूड़ी है, पीतल की है, लेकिन आपको यहाँ पर मेटल की चूड़ी चाहिए होंगी, जो मतलब कि सिल्वर वाली चूड़ी होती है वो वाली आपको चाहिए होंगी। लेकिन मैं आपको बता रही हूँ पहले कि हमें मतलब कि प्लास्टिक वाली चूड़ी नहीं चलेगी और ना ही कांच की चलेगी। इसमें इस तरीके की पीतल वाली चूड़ी या फिर मेटल वाली चूड़ी जो होती है वो वाली आप ले लीजिएगा और उसी से आप इसे बनाइएगा। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं, कैसे बनानी है वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हमें चाहिए है एक इस तरीके का डिब्बा। आपके घर में इस तरीके का डिब्बा तो पड़ा ही हुआ होगा, लेकिन अभी ये किसी काम का नहीं है, टूट चुका है। तो सोचा चलो थोड़ा बहुत इसे रीयूज करके देखते हैं। या फिर आपके पास कैन हो तो कैन ले लीजिए, जैसे मतलब कि एक तेल वाली कैन आती है वो ले सकते हैं आप, उससे भी बन जाएगा। या देखिए कैंची से मैं काटने की कोशिश कर रही थी, लेकिन प्लास्टिक मजबूत है, थोड़ा सा कैंची से नहीं कटा है। तो इसका ये पीछे वाला पोर्शन जो है चकोर, ये वाला मुझे चाहिए, बाकी हमें नहीं चाहिए है। तो ये मैं गर्म चाकू की सहायता से कट कर ली हूँ, क्योंकि चाकू से ये कट पाया है। और इसमें हमने दो होल भी कर लेने हैं, जैसे मैंने बीच में किए थे। अब देखिए यहाँ पर मैंने उठाई है दवाई की शीशी और इसे ऊपर से और नीचे की साइड से हमें कट करनी है। मैं आपको निशान लगा के यहाँ पे दिखा रही हूँ, ऊपर का और नीचे का हिस्सा हमें नहीं चाहिए है, केवल बीच वाला हिस्सा हमें यहाँ पे चाहिए है। और हमें यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें दो होल करने हैं आर से पार, यानी कि दो होल बनाने हैं और हमें ये मतलब कि आर से पार होल बनाना है। किसी पेचकस को गर्म करके आप इसमें होल कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने पहले से बना के रख रखी है, एक शीशी कट कर ली है, दवाई की शीशी थी। या आपके पास कोई पाइप हो प्लास्टिक वाला तो वो ले सकते हैं, या फिर इस तरीके का डिब्बे का ढक्कन है, इससे भी आप बना सकती हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं, बनाना कैसे है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, इस तरीके की चूड़ी आप काट सकते हैं, लेकिन ये तो नहीं कटेगी। लेकिन मैंने देखिए यहाँ पर आपको प्लास्टिक की चूड़ियाँ भी लेकर दिखाई है इस तरीके से। अगर आप प्लास्टिक की चूड़ी से बनाएंगे तो ये नहीं बन पाएगा। तो मेरे पास अभी मेटल की चूड़ी हाथ नहीं लग रही है, कहीं पे रखी हुई है, तो बाद में मैं इसे यहाँ पर लगा लूँगी निकाल करके, कट करके। लेकिन अभी मैं आपको आइडिया शेयर कर देती हूँ। तो अभी हाथ नहीं लग रही थी, लेकिन मैं बाद में उन्हें लगा दूँगी काट के एक को। या फिर आप इस तरीके की वायर का यूज कर सकते हैं, या फिर कोई और वायर हो अच्छी सी वो ले लीजिएगा। तो ये जो मोबाइल चार्ज करने वाला चार्जर होता है उसी की डोरी है, तो मैं इसी का यूज यहाँ पर करने वाली हूँ। कहने का मतलब ये है कि आपको ये फिक्स करना है, चाहे आप किसी भी तरीके से कर लीजिए।
कहने का मतलब बस मेरा यही होने वाला है कि आप मतलब किसी भी तरीके से इसे सेट करना है, बस इतना ही करना है। चूड़ी से कर लीजिए या फिर किसी तार से कर लीजिए या फिर डोरी से कर लीजिए, वो आपकी मर्ज़ी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे फिक्स कर लिया है। ये थोड़ा सा मतलब हमें क्या करना है, इसे ना थोड़ा सा लूज रखना है ताकि ये मूव कर पाए। जैसे बाज़ार का पोछा होता है थोड़ा सा मूव करता है ना, आपने देखा ही है, तो उसी तरीके से थोड़ा सा ये देखिए इस तरीके से मूव करेगा, चारों तरफ को ये मूव करने वाला यानी कि घूमने वाला है, चलेगा अच्छे से वर्क करेगा। तो ये हमने तैयार कर लिया है। अब आपको लेनी है कोई पुरानी सी तौलिया, तो मेरे पास कोई भी पुरानी तौलिया नहीं है फ्रेंड, तो मैं ये तौलिया नहीं काटूंगी वरना डांट पड़ जाएगी घर में ज़बरदस्ती ही। तो आपके पास कोई पुरानी तौलिया है तो वो कट कर लीजिए। आप टू लेयर में कट करना है और इसी से आप नाप लीजिए। ये जो हमने प्लास्टिक का बनाया है ना, तो इसी से नाप लीजिए। फिर हम इसका बेस तैयार करेंगे, यानी कि इसका मेन पार्ट तैयार करेंगे जो हम क्लीनिंग में यूज करने वाले हैं, यानी कि पोछा टाइप से। तो यहाँ पर इसी की नाप का आपको कट कर लेना है। तौलिया थोड़ी सी खुरदुरी होती है तो अच्छे से वो गंदगी को क्लीन करती है, क्लीनिंग अच्छी करती है। तो यहाँ पर मेरे पास तकिया कवर था पुराना, तो मैं इसी को यहाँ पर लेने वाली हूँ। लेकिन अगर आपके पास कोई तौलिया हो तो वो सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा आपके लिए। जिसके पास नहीं है तो वो मेरे जैसा जुगाड़ यहाँ पर कर सकती हैं। बस अब हमें यहाँ पर क्या करना है वो आप देख लीजिए। दो आइडिया आपको दे रही हूँ, या तो आप इस तरीके की कोई रबड़ लीजिए और दोनों साइड से इसमें फिक्स कर दीजिए इस तरीके से, ऐसे। तो ये ना इसमें मतलब कि फिक्स होना चाहिए, जुड़ जाना चाहिए अच्छे से टाइटली। तो या तो आप इस तरीके से इसे फिक्स कर सकती हैं। एक आइडिया और आपके साथ शेयर करूँगी, शायद वो भी आपको अच्छा लगे। आप सभी से रिक्वेस्ट है फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि क्या आप आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी। तो यहाँ पर देखिए इसमें डंडा हम लगाएंगे ना तो अच्छे से काम करेगा ये। तो डंडा भी ढीला है इसीलिए बाद में फिक्स करके दिखाऊंगी। तो देखिए दूसरा आइडिया मैं शेयर कर देती हूँ। अब हमें करना क्या है, हमारे पास ना मतलब कि जो वो होती है ना इलास्टिक रबड़ जो होती है, जो बाज़ार से हम ख़रीद के लेके आते हैं, पाँच रुपये मीटर मिलती है ना, तो वो ही आपको यहाँ पर ले लेनी है। तो उससे ये होगा जब हम उसे लगाएंगे ना यहाँ पर, तो मतलब कि जब आप कपड़ा लगाएंगे इसमें इस तरीके से इलास्टिक में, तो बहुत अच्छे से काम करेगा। फिर देखिए आप जब ये लगाएंगे तो ये इसमें फिक्स हो जाएगा, फिट हो जाएगा। बस फिर आप इसे आराम से पोछे में यूज कर लीजिए, ये हिलेगा डुलेगा नहीं और बहुत अच्छा सा पोछा आपका बनकर तैयार हो जाएगा। तो मैं डंडे को थोड़ा सा पहले अच्छे से सेट कर लेती हूँ।
ताकि ये अच्छे से वर्क करे। तो अब देखिए मैं आपको इससे पोछा भी लगा कर दिखा देती हूँ कि ये कैसा वर्क करेगा। बस आपको ध्यान ये रखना कि आपको यहाँ पर इलास्टिक रखनी है ताकि इलास्टिक ना उसे फिक्स करके रखे, कपड़े को हिले हिलने डुलने ना दे। यहाँ पर मैं थोड़ा सा हाथ से दबा देती हूँ इसे पहले एक बार इस तरीके से। अब देखिए बहुत अच्छे से वर्क करेगा। इसीलिए मैंने कहा था फ्रेंड आपको कि मतलब यहाँ पर तौलिया ले लीजिएगा अगर आपके पास तौलिया है तो। वैसे ये भी अच्छे से क्लीनिंग करेगा और अच्छे से वर्क कर रहा था यहाँ पर। बाकी तो आपको खुद बनाओगे जब आपको पता चलेगा कि हाँ ये कैसे वर्क करने वाला है। बहुत अच्छे से ये क्लीनिंग भी करता है। तो यहाँ पर देखिए, चलो मैं यहाँ पर भी करके दिखा देती हूँ, आपको सही से समझ में आ जाएगा। मुझे अच्छा लगा ये आइडिया। देखिए यहाँ पर अगर आपके हाथ में चोट वगैरह जैसे लग जाती है, आप पोछा हाथ से नहीं लगाना चाहती हैं तो उस समय के लिए इमरजेंसी के लिए बना के आप इन्हें इसे रख सकती हैं। बहुत अच्छे से वर्क करता है। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छे से क्लीनिंग भी कर रहा है, पोछा इससे आराम से लग रहा है। आपको शायद समझ में आ रहा होगा। तो इसी तरीके की हेल्पफुल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ फ्रेंड। आशा करती हूँ आपको पसंद आई होगी। यहाँ पर ये मेरा फ्री फोकट का पोछा बनके तैयार हो गया। फिर मिलती हूँ आपसे कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।